अभ्यास अस्सी। महोदय, हमारे एक मित्र ने कहा है कि संपत्ति की रक्षा करना राज्य सरकार का कर्तव्य नहीं है। राज्य सरकार का काम तो सिर्फ़ शांति और व्यवस्था को बनाए रखना है। मेरी समझ में नहीं आता कि कांग्रेस के सदस्यों को क्या हो गया है। अगर राज्यों में संपत्ति की रक्षा करने का अधिकार राज्य सरकार को नहीं है तो प्राइवेट संपत्ति की रक्षा कैसे होगी? अगर आपका कहना यह है कि सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करने में राज्य सरकारें अक्षम है तो मंत्री महोदय को इस प्रकार का कानून लाने से पहले उदाहरण प्रस्तुत करने चाहिए थे कि सन उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर आज तक अमुक राज्यों की सरकारें सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करने में नाकामयाब रही है, इसलिए हमको यह कानून लाना पड़ा है। जो अधिकार केंद्रीय सरकार अपने हाथ में ले रही है, अंतोगत्वा उन अधिकारों का उपयोग सुरक्षा बल और कमांडर करेंगे। मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या यह न्यायपालिका के अधिकारों और पुलिस के अधिकारों पर अतिक्रमण नहीं है? क्या इसके कारण कारण जिन राज्यों में विरोधी पक्ष की सरकारें हैं, उनमें और केंद्र सरकार में संघर्ष होने की संभावना नहीं है? अगर आप वास्तव में सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना चाहते हैं तो आपको सार्वजनिक उद्योगों में जो दुर्व्यवस्था है, उसमें आप मजदूरों को भागीदार बनाते। अगर मजदूरों को प्रबंध में भागीदार बनाया जाता है तो संपत्ति की रक्षा स्वयं हो जाती है।
किसी प्रकार से मजदूर संपत्ति को नष्ट नहीं करेंगे। लेकिन अभी स्थिति यह है कि मजदूरों पर आपको विश्वास नहीं है। समझ में नहीं आता कि आपकी सरकार अपने आप को समाजवादी सरकार बताती है, सोशलिज्म के सिद्धांतों पर चलने वाली सरकार बताती है और आपको अपने ही देश में रहने वाले मजदूर वर्ग पर विश्वास नहीं है। यह इस बात को साबित करता है कि आप स्वयं सक्षम नहीं हैं मजदूरों के हितों की रक्षा करने के लिए आपके मन में इच्छा नहीं है। अन्यथा एक प्रजातांत्रिक सरकार के नाते आपका यह प्रयास होना चाहिए था कि हिंदुस्तान में मजदूरों में संबद्धता बढ़े, उनकी यूनियनें फले फूले, ताकि आगे चलकर नक्सलाइट वर्ग यहाँ पैदा न हो, तोड़फोड़ करने वाला वर्ग यहाँ पैदा न हो। उनसे बचने के लिए जरूरी है कि संघबद्धता हो, वे कानून और कायदे से अपनी लड़ाई लड़े, कानून और कायदे से हड़ताल पर जाएं, कायदे से नोटिस दें और बातचीत करें। लेकिन इन सारी व्यवस्थाओं पर आपका विश्वास नहीं है, इसलिए आपने इस प्रकार के कानून का अधिकार लेकर एक प्रकार से राज्य सरकारों और न्यायपालिका के अधिकारों पर अतिक्रमण किया है। पैराग्राफ चेंज। मान्यवर, हमारे माननीय कांग्रेस पार्टी के सदस्य ने जवाब देते हुए वॉच एंड वार्ड शब्द का प्रयोग किया और उन्होंने कहा कि केवल मूक दर्शक नहीं रह सकता है। मैं समझता हूं कि कायदे से अगर कहीं पर अपराध होता है तो किसी भी आदमी को मूक दर्शक नहीं रहना चाहिए। हर व्यक्ति को साधारणतया इस देश में गिरफ्तार करने का अधिकार है। उसके सामने अगर कोई चोरी।